हलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टो चानल तो आप देख रहे हैं जी गेम सेच डी और स्वागे तब का मेरे इस चानल में तो आज हम खेलने वाले हैं 30-20 मैच बिट्वाइन इंगलेंड वर्सेज इंडिया तो यह गेम प्ले है इसका रियल रिकेट से कोई लिना दिना नहीं है भ आज बहुत लंबा वीडियो जाता है तो उतना लंबा हम नहीं कर पाते हैं तो हम फाइवर का गेम प्ले करते हैं तो अब इस थर्ड ट्वेंटी है इसके पहले के दोट्वे मैच हमने खेले हुए तो आप देख सकते हैं उनका लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में तो आप च तो आज हमने कुछ खास चेंदी के सरफ राहूल को इपस दॉंपर लिया है तो तो आज बहुत लोगों ने के लिए पला था वाई तो किट जो है नहीं अप्डेट विता कि इंगलेंड की तो हमने तो बैटिंग करें गें तो आज मैंने ओपनिंग लाइन भी चेंज के ला को ओपन करवाया तो लेकिन अभी वापस हमने रोईट शर्म और शिकरदवन को ओपन रखा है क्योंकि यह बेस्ट पेर है वई इंगलेंड के लिए तो फर्स्ट बाल 30-20 मैच बिट्विन इंगलेंड वसिज इंडिया आई होप यू विल इंजॉइ दिस शो तो चली शू करते हैं ओ लुक्त वैल वाइड ब्दिया अभी पहला बॉल हो गया बिना किसी रनके रोईट शर्मा ने पास बॉल फेस्क नेक्स पॉल और ये विकेट है यह विकेट रोईट शर्मा बिना कोई रन बनाया आउट कर्ट करना चाहते दियार कर्ट नहीं हो हम सच अच्छ से और अब है केल राउल वैसे तो उपनर नहीं कर रहे थे लेकिन अब उपनिंग में ही पहुच चुके हैं सिर्फ दो ही बॉल लेगे रोईट होगे तो नेक्स्ट बॉल केल राउल के लिए ओ वैल प्लेइड इन गाप नहीं अब के तो हाड़ेस मोड में खेल रहे हैं इसलिए एक वी रनी बना वारा विगड मिलिए मैं रहे दो, वल बॉल ख मैं अधाव भारा रहे वा अधाव ऑज वा थाो उपना न। था ड्रPh दे गड़्ट रॉल इसलिए भ hon कि भार हक् बॉल रील्त रच्र है जुल prominए बढ़ यह शाट स्वाईन्ट सेख्शन में लिखना मत बूलो की तुमें क्या पसंद आँ इस वीडियो में और कॉन पॉल की बॉल और बहुती बढ़ी है शॉट यह आपर फिल्डर भी है यह एक ही रन मिलेगा यह एक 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 यह एक फिल्डर प्रे ले लिए इंडिया के लिए शुरुरूरा थोड़ी खराब एक विकेट जा चुकी है और इंग्लेंड की शुटाब प्रे ले लिए उन्होंने वेल प्लेड रनो की गति को आगे बढ़ना पड़ेया केल राउल को सिर्फ आठ रन बनाए पांच बॉलों में उन्हें भी तक और बहुती बढ़िया शॉट यह चे रन होंगे बॉलर के सर के उपर से दे मारा है वाई बहुत बढ़िया शॉट स्टेप आपकर के चे रहा है बहुत बढ़िया चॉटर रन बना चुके हैं के लोडल तक और वन बोर यार गैप में नी दा ही तोड़ी सी रन रेट जो है अच्छी हुई है मारी नेक्स्ट बॉल पर देखना है क्या होता है गाप में है एक रन तो जुरूर मिलेगा दो ले लिए वई रनिंग बिट्वीन दा विगड काफी अच्छी इसी रनिंग करते रहे तो काफी अच्छा है इंडिया के लिए रन भी ज़्यादा बनेंगे इस पर भी सिंगल नी चुड़ा है फास्ट रनिंग बिट्वीन दा विकेट और एक और रन चुरा लिया है अधिल रशीदा बॉलिंग करने के लिए और पहली बॉल पे स्वीप कर दिया है जो कि वन बॉंस फोर बाट बढ़िया शॉट वन बॉंस फोर बाट बढ़िया शॉट वन बॉंस फोर पुरा टाइम लिया और पूरा देमाना अधिल बॉलिंग में ना वहाँ पे इसलिए चांस लेने में में को बढ़िया फिर से से मौल और सेम शॉट सेम विजल इस बार चे होंगे यह अधिल रशीद के अची दूना ही होते हुए क्योंकि वह लेकस पे बॉल डाल रहे है तो बहुत चांस मिल रहा है भाई लास वुए फिर से आएगी तो फिर से पढ़ेगा देखे में कर बॉल दालते हैं सेंट ते चीम एंडिये ते, यूसल सेंट इस ताइ यूसल इस बाइख बाइग बडिय शॉन जोरॉआ, या अबनाова किलर सो पूरा न्रा लेटेटए निजे चरहरर्ण करिया मैं ते, फिर सेंट डर लावर्कृ Commission मैं एस त्यू निजे ड़किले फिर इस दाइख बहुत ही बढ़िया शॉट्ट वहां पर सेम बॉल कर रहे हैं जगा मिले और फिल्डिंग आपको लगी नहीं वहां पर फिल भी आप वहीं बॉल डाल रहे हो अब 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 फिर से डाय तो मझे लगता फिर जाने वाली है फिर से सेम बॉल और बीट कर दिया यवार यस इसलाइफ वल प्लेड और ये रिस्की रहन ले लिया है बाच गए डारेक्थ हित अगर उती तो जरूर आउट अटे ओके नेक्स बाल वाल प्लेड बहुर बढ़ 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 पछा लाइप में चार रन मिले गढ़ क्यल रहुल ने 42 राहूल न और रिव टीम के स्कोर 43 जिस में से गário प्रें रन शार चीखर ज़के बनाय और यक़ बढ़ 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 यह का बात ky Also qya बात है क्लेस्मेंट कर रहे हैं उनकी लीग स्लीप लगाई है गली में भी प्लेयर रखा है लेकिन कोई फायदा नहीं हो राउसका 46 बना दिये हैं केल राउल ने ओ वेल प्लाइट नाई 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 अजित वाल वहाओवन में बह्त ही बढ़िए शाम पूल कर दिया है चारन के लिए को बहुत बढ़िए शाम हाट गैल रहुल 25 के राउल के पचास पूरे गेम प्ले में ओ ये मिस कर दिया है तो कमेंट सेक्शन जरूर लिखें कि कैसी लगी आपको के अलोल की बैटिंग और ये लास्ट बॉल है ये इनिंग नहीं ये ओवर कर भई ओ टॉप एज़र एक और चाह नन मिलते हुए पंखिट जो की काफी बॉंस करने की ट्राइ कर रहते हैं लेकिन टॉप एज़ लगा और बॉल गई बार इंडिया और फिफ्टी फार फॉवर डालने के लिए इंग्लेंड का लाइन अप चेंज है नहीं मैंने उतना ध्यान नहीं दिया उसके तो आप फेस करेंगे शिकर दवान तो आप मिस्टेश करेंगे नेक्स्ट पॉल बाद बढ़िया शॉट गैप में भी है इन अप चार तो ने चीए यजए बहुत बढ़िया शॉट बढ़िया शॉट बढ़िया शॉट बढ़िया गैप मैं के लाइन नेक्स वाल और यह बहुत ही जबर्दस शॉट बहुत ही बढ़िया इसका रीफ्ले देखना पर बनता बई क्या बात है क्या बॉल थी है और क्या शॉट है पूरा पूल किया स्ट्रेच करके तो दस रन आ चुके है नेक्स्ट बॉल और आई थिंग आउट होने नहीं चार रन मिल गए है तो शिकर दवन को वी एक ही ओवर मिला था खेलने के लिए उनने भी उसका यूटिलाइज पूरा अची तरह से कर रहे हैं वो भी कुई जगा नहीं दे रहे हैं जहां से की रन ना और ये एक और टॉप एज लगा है क्या ये भी बाउंडरी तक जाएगी बॉल मुझे लगता है ज़रू जाएगी जी हाँ शिकर दवन ने पूरी कसर जो योवर में निकाल ली है ओ ओ माइंड ब्लॉइंग शॉट कौन सा शॉट सबसे अच्छा लगा आपको पूरे इस वीडियो ज़रूर बताओ क्या ये था वो बेस्ट शॉट इसका रीप्ले तो हमने समभाल के रखना चाहिए तो अच्छा शॉट था ये फुल फ्लो में मिला है में चार्स छे ये देखिए है क्या शॉट मैन तो ये क्या बेस्ट शॉट था आप ज़रूर बताएं तो 80 रन का टार्गेट दिया है जो की बहुत बड़ा टार्गेट है मेरे हिसाब से तो लेकिन इंगलेंड की बैटिंग भी काफी अच्छी है वो चेज कर सकते हैं नो डाउट तो चॉसबटर और जेसंड रॉइ आएंगे और हमारे पुनेश और कुमार डालेंगे फिर्स्ट बॉल फिर्स्ट बॉल सेम जाएंगा पहले दो और देदिया है पहली बॉल पे गुमा के इनोने है इंगे चार रन होंगे बहुत बड़िया शॉट बहुत डिफिर्ट क्या किया जाया यहांभी यहांभी अँ यहो सकता कि आप लाइन पे बॉल डाल डालेंगे तो तो थोड़े चांस कम मिलेंगर शॉट डालेंगे तो यह भी बहँ शॉट ही देगे जाने की ट्राई अच्छी ट्राइ बूबने शो को मार की वहाँ पर क्योंकि रन तो आपको रोकने पड़े हैं किसने किस तरह अगर रन नहीं रोके तो कुछ नहीं होने वाला तो और ये चार रन की तरफ जाती भी बॉल लेकिन मुझे लगता नहीं है चार होंगे क्यों फिल्डर हमारे चुस्त अद्रूस तो रोने थ्रो कर दी है नॉन स्ट्राइक एंड पर थ्रो किये दोर रन लिये हैं नो ओके वो बॉल बढ़िया बॉल थी ये थोड़ा हमें लगा शायद है जोगा लेकिन है जी नहीं लगाता भई और ये कैच हो सकता है क्या जी नहीं कवर्स के उपर से चार रहा तो मेश यादव नेक्स्ट बॉलर वेल प्लेइड स्ट्रेट ड्राइव लेकिन फिल्डर हमारे पास नेक्स्ट बॉल फिट से ट्राइ करेंगे इन स्विंग करने का बढ़िया शॉट लेकिन फिल्डर है हमारे पास टीप पॉइंट लगा हुआ सारी की सारी बॉले मं अंदर आलें की ट्राइ कर रहे हैं ताकि थोड़ा चांस बने एज लगने का भी और जैसा की मैंने बोला था विकेट मिल गई हमें जॉस पटलर की जो सबसे इंपॉर्टन विकेट थी इसलिए हमार ट्राइ कर रहे हैं अंदर बॉल डालें ताकि थोड़ा कट लगने की थैंसे जादा बन जाए है हो सब्सक्राइस में रन भी आ सकते थे लेकिन रिस्क लेना पड़ा ये कैश तो मुझे समगने अदर गेम में क्या है बग है क्या है कोई भी आडे तिर्शे कैश पड़ लेते हैं और कभी-कभी सीधे भी नी पकड़ते हैं तो रूटा है बैटिंग करने के लिए नेक्स बॉल उमेश यादा उटा बढ़िया शॉर्ट चार रन अब चाहिए 65-20 में तो ताबर तोड़ बैटिंगाने पड़ी है इसके लिए ओगल फ्लेड अगें अमारे पास डीप में फिल्टर लगाया हुआ है तुमेश यादा फेस है अपनी तेज बॉलिंग डालने के लिए तो हम ट्राइ करेंगे बांसर दलाने का उनसे वह वहाँ बाड़ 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 वहाँ प्लदी पीयादा वाया मिस्ट्री बालर ओड़ बाड़ यहा बालाब लेक डलवारे हम फिलाल तो फिल्डर है हमारे पास नो प्रॉब्लम गुगली डाल के देखते हैं यहां से पहले मैच में कुल्डी प्यादो ने बहुत अच्छी बॉलिंगी तरो बहुत सारी विक्टे ही मिली उने लेकिन दूसरे मैच में अच्छी दुलाई हो गए उनकी विक्टे भी एक ही मिली यह तो जाएगा बहुत चार रन के लिए हंड़ेड परसेंट वड़िया शॉट था यह और यह कैच होना चाहिए है रफ होना चाहिए कैच होना चाहिए बाई यह कमान यह कैच बना सकता यह अगर थोड़ा सा और फर लगाए जा लगए जा यह तो बंकरके बाल निकल गी है चाहर रहने के लिए तो अब आए है चाहल आए है तो गाल यह आए है यह थोड़ा चाहस बन सकता है यह थोड़ा जाहसे पना सकता है कोई बात नहीं वापस गुली डाल नीकी ट्राइ कवर ड़ेड इस ताम इस तो बी गो फोर रान लगगगए मुझे हैल्स ने मार दिया चार रन और थोड़ा सा बालिंग अटेक चीन करना बड़े ये कैच हो सकता है क्या कैच हो सकता है क्या भाई पकड़ ले पकड़ ले पकड़ ले हैल्स अपनी फॉर्म बर करा रखते हुए पिछले मैच सी आपनी फॉर्म बड़ा बड़ा ये भी चार रन जाएंग अजा लग रहा है मुझे हाँ चार रन मेडियम पैसर को ही विकेट मेरी अभी अभी विकेट नहीं और एक और कुछ तो भी अलग से कट कर रहा है यारे पीछे की तरफ में स्क्वेर की तरफ चार रन और मिले कि प्लेट लास्ट वं रिल्ली वेल रिल्य वाल किन बोलर रिस्पॉंड है कंटिन्यू बाउंडरी पड़िये और अब मुझे लग रहा है कि एचे वाई बॉल पकड़ले अब तो एक तरफ बाउंडर उबें माई गाड कंटिन्यू चौके पड़े तो अब चाहिए ने थर्टी ट्नू छे बॉलों में और बॉलिंग डालेंगे और दिक पांडिया वह पैली बॉल पर बाउंटरी जाने वाली है किया नहीं नहीं जल्दी भागो भाई तो दो रन तो लेली हैं तो अब चाहिए पांच बॉलो में तीस रन याने की पांच खके नहीं जी नहीं अब तो यह बाउंडरी भी जाएगी मेरी साब सो पीनर को मार फटरी तो यहीं मीडियम पेसर को बराबर अच्छी बॉली गोरी है नो डाउट नाइस फिल्डिंग देर गुड रिटर्न एक और अपटर यह भी चार होंगी क्या नहीं फिल्डिंग है मारे पास बहुत बढ़िया फिल्डिंग रन आउट का भी चांस है लेकिन थ्रू उत्मा फास्ट नहीं तो तीन बॉलो में चपविस रन में जो की ना मुंकिन है वह बहुत बढ़िया शॉट अच्छी बैटिंग करते वह और रिक और शॉट दे दिया वह बाउंडरी अच्छी पाटा शुट करें इंगली अच्छी पाटा शुट करें इंगली आउव बाउंसर डाल के क्या हुआ तो पंदरा रन से इंडिया ने मैड जीत लिया याँ अच्छी पाटा शॉट अच्छी पाटा शॉट